Hello everyone, this is Vaani and welcome again to E4English. आज का हमारा लेसन है present perfect tense. आज के लेसन में हम सीखेंगे कि present perfect tense क्या होता है और किस तरह से इसकी फॉर्मेशन की जाती है। इस लेसन को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाली वीडियोज़ की अपडेट मिल जाएगी। और साथ के साथ अगर आपको हमारे वीडियोस की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप विज़िट कर सकते हो हमारी वेबसाइट और हमें Instagram और Facebook Page पर भी फॉलो कीजिए, जहां पर आपको और भी updates मिलती रहेगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का लेसन present perfect tense. अब हम समझते हैं कि present perfect tense क्या होता है। चलिए अब देखते हैं जो present perfect tense है, तो present perfect tense में जो वर्ड्स हैं हमें उससे ही समझ आ जाएगा कि present perfect tense क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे पहला वर्ड है वो है प्रेजेंट। तो प्रेजेंट का मतलब होता है जो समय चल रहा है, वर्तमान काल, वो समय जो चल रहा है, राइट। और परफेक्ट का मतलब होता है कार्य, और वो कार्य जो हो चुका है या आपने कर लिया है। That means कि प्रेजेंट समय में, वर्तमान काल में वो कार्य आप कर चुके हो, मतलब कुछ समय पहले, आपकी बात करने से कुछ समय पहले ही वो कार्य कंप्लीट हो चुका है, उसे हम present perfect tense बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आपने अपने फ्रेंड के साथ प्लेग्राउंड जाना होता है खेलने के लिए और किसी वजह से वो आपका फ्रेंड आपके पास नहीं आया और आपका मन है ग्राउंड में जाने के लिए, प्लेग्राउंड में खेलने के लिए, तो आप क्या करते हो, किसी और के साथ प्लेग्राउंड में खेलने चले जाते हो और खेल के आप अपने घर आ जाते हो। और उसके थोड़ी देर बाद ही आपका फ्रेंड आता है जिसकी आप वेट कर रहे थे और वो आपसे पूछता है प्लेग्राउंड में खेलने के लिए, और फिर आप उसे बोलते हो कि मैं प्लेग्राउंड में खेल चुका हूँ। तो that means कि वो खेलने वाला कार्य जो है वो आपका पूरा हो चुका है और कुछ समय पहले ही पूरा हुआ है, तो उसे हम present perfect tense बोलेंगे। अब जैसे ग्राफिकली देखिए, अब टाइम जो होता है वो तीन तरह का है। पास्ट भूतकाल जो समय बीत चुका है, प्रेजेंट वर्तमान काल जो समय चल रहा है, और फ्यूचर जो समय आने वाला है। अब आप किस स्टेज पे हो? प्रेजेंट पे हो, जो समय चल रहा है। तो ये जो ब्लू है ये प्रेजेंट स्टेज हमें बता रहा है, राइट। अब वो कार्य जो पास्ट में कुछ समय पहले शुरू हुआ है और वर्तमान में कंप्लीट हुआ है, उसे हम बोलेंगे present perfect tense. तो present perfect tense में जो वर्क होता है वो पूरा होता है, लेकिन वर्तमान में, प्रेजेंट टाइम में, जो समय चल रहा है, जिसमें आप अभी रह रहे हो, उसे हम present perfect tense बोलेंगे। अब हम इसे और समझते हैं एग्जाम्पल्स के थ्रू। जैसे रोहन स्कूल जा चुका है, प्रेजेंट में जैसे रोहन स्कूल जा चुका है तो ये काम पूरा हुआ है, लेकिन प्रेजेंट टाइम में कुछ समय पहले, तो इसे हम present perfect tense बोलेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, हम गेंद खेल चुके हैं। अब यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में गेंद खेलने का काम कुछ समय पहले पूरा हुआ है, तो ये present perfect tense है। तो काम का वर्तमान समय में पूरा होना, उसे हम क्या कहेंगे? Present perfect tense. अब हम ये भी कह सकते हैं कि इन वाक्य के अंत में चुका है, चुकी है या चुके हैं या फिर दिया है, लिया है आदि शब्द पाए जाते हैं, लेकिन आपने सिर्फ उस सेंटेंस को समझना है, राइट। अब देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट क्या होगा, जैसे नेम ऑफ द पर्सन, किसी भी व्यक्ति का नाम, कोई भी व्यक्ति जैसे लड़का या फिर लड़की। अब यहाँ पर देखिए राम और सिया, आप किसी का भी व्यक्ति का नाम यूज़ कर सकते हो, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की, और उनके जगह प्रोनाउंस यूज़ कर सकते हो, जैसे राम की जगह ही आ जाएगा और सिया की जगह शी आ जाएगा। ऐसे ही we, they, you, I, it, ये सब प्रोनाउंस हैं जो यूज़ किए जाते हैं एज ए सब्जेक्ट। अब है नेम ऑफ द प्लेस, किसी भी जगह का नाम हो सकता है, जैसे किसी भी देश का नाम, किसी भी शहर का नाम और किसी भी नगर का नाम हो सकता है। नेम ऑफ द थिंग, किसी भी वस्तु का नाम हो सकता है, जैसे कोई बुक या कोई टेबल, पेन, ठीक है, ये सब आप यूज़ कर सकते हो एज ए सब्जेक्ट। अब helping verb present perfect tense में होगी हैज़ और हैव, और हैज़ और हैव यूज़ की जाती है चुका है, चुकी है, चुके हैं या फिर दिया है, लिया है, इट्स इन सब के लिए यूज़ किया जाता है। और हैव का हम यूज़ करते हैं प्लूरल के साथ, अगर सब्जेक्ट एक से ज़्यादा हो तो प्लूरल है वी, और यू भी एज ए प्लूरल यूज़ किया जाता है और सिंगुलर भी यूज़ किया जाता है। तो दोनों ही केसेस में आई और यू में आप हैव यूज़ करोगे, तो यहाँ पर ये एक्सेप्शंस हैं। और हैज़ यूज़ होगा एक वचन के साथ अगर सब्जेक्ट एक वचन हो, ही, शी, इट या फिर अदर्स, किसी भी वस्तु का नाम। और यहाँ पर मेन वर्ब जो होगी उसकी थर्ड फॉर्म यूज़ की जाएगी। अब जैसे आपको वर्ब पता है, मेन वर्ब रन, ठीक है, वॉक एंड रीड, तो इनकी फॉर्म्स क्या क्या हैं। रन का हो जाएगा रैन, रन, और वॉक का हो जाएगा वॉक्ड, वॉक्ड। ऐसे ही रीड पढ़ना, इसका हो जाएगा रेड, रेड। तो आप इन केसेस में आप फॉर्मेशन में present perfect tense की फॉर्मेशन में वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करोगे, run, walked and read, right. अब ऑब्जेक्ट क्या यूज़ होगा? ऑब्जेक्ट भी सब्जेक्ट की तरह यूज़ किए जाते हैं और ऑब्जेक्ट होता है जिस पे कार्य किया जाता है। तो यहाँ पर भी आप किसी भी व्यक्ति का नाम यूज़ कर सकते हो, लेकिन एज ए ऑब्जेक्ट जो होगा उसमें चेंजेस होंगे। यहाँ पर ही की जगह यूज़ करोगे हिम और शी का हो जाएगा हर, अगर आप एज ए ऑब्जेक्ट यूज़ करते हो। ऐसे ही वी जो है वो क्या है, सब्जेक्ट है, तो वी का एज ए ऑब्जेक्ट हो जाएगा अस और दे का एज ए ऑब्जेक्ट हो जाएगा देम, और यू का दोनों ही केसेस में अगर आप यू को सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों ही केसेस में यूज़ करते हो तो यू ही रहता है, और आई का एज ए ऑब्जेक्ट हो जाएगा मी और इट का एज ए ऑब्जेक्ट सेम रहेगा। तो दो केसेस हैं, यू और इट, ये दोनों एज ए सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट एक जैसे रहते हैं। अब है किसी भी जगह का नाम हो सकता है, किसी भी देश का नाम, शहर का नाम या फिर किसी नगर का नाम, किसी भी वस्तु का नाम हो सकता है, जैसे बुक, पुस्तक, टेबल, मेज़ या फिर पेन, कलम। तो, तो ये सब था फॉर्मेशन ऑफ ए सेंटेंस। अब नेक्स्ट है, हम एग्जाम्पल्स देख लेते हैं present perfect tense के। तो एग्जाम्पल्स क्या हैं, टाइप्स ऑफ सेंटेंस हमें पता है कि present perfect tense में क्या होते हैं, जैसे वह मैदान में दौड़ चुका है, ठीक है, तो ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, मतलब सिंपल है, राइट। अब नेक्स्ट है वह मैदान में नहीं दौड़ चुका है, तो यहाँ पर आप नहीं वर्ड यूज़ कर रहे हो, तो ये है नेगेटिव सेंटेंस क्योंकि यहाँ पर नहीं यूज़ हो रहा है। नेक्स्ट है क्या, अब यहाँ पे आप क्वेश्चनिंग कर रहे हो तो ये कौन सा है, क्या वह मैदान में दौड़ चुका है, ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस हो गया, राइट। नेक्स्ट है क्या वह मैदान में नहीं दौड़ चुका है, तो नहीं भी है और क्या भी है, तो ये हो जाएगा नहीं के लिए नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस। नेक्स्ट है वह मैदान में क्यों दौड़ चुका है, तो आप ये उससे क्वेश्चनिंग कर रहे हो, राइट। तो यहाँ पर ये डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स यूज़ करोगे, ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस होगा, लेकिन यहाँ पे वर्ड्स होंगे वो डब्ल्यू एच फैमिली के होंगे, राइट। वह मैदान में क्यों नहीं दौड़ चुका है, अब क्यों में आप कोई सवाल पूछ रहे हो, ठीक है, और नहीं भी है, तो ये नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, लेकिन यहाँ पे क्यों के लिए वर्ड जो है वो डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स यूज़ होंगे। तो डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स कौन-कौन से होते हैं, जैसे when, why, where, whose, how, how much, how many. When मतलब कब, वाई क्यों, वेयर कहाँ, हुज किसका, हाउ कैसे, हाउ मच कितना, हाउ मैनी कितने, राइट। और यहाँ पर हाउ मच जो है वो किसके साथ यूज़ किया जाता है, जो अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं जिनको हम नहीं गिन सकते। हाउ मैनी जो होते हैं वो काउंटेबल नाउन्स के साथ यूज़ किया जाता है जिनको हम गिन सकते हैं, राइट।
अब अफर्मेटिव सेंटेंस हम देख लेते हैं कि present perfect tense में किस तरह से यूज़ किया जाता है। अफर्मेटिव सेंटेंस में सबसे पहले आप सब्जेक्ट यूज़ करोगे, हेल्पिंग वर्ब Has और Have यूज़ होगा, मेन वर्ब वर्ब की third form, then object use करेंगे। अब हम एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, जैसे वह मैदान में दौड़ चुका है। अब इस केस में देखिए he has run in the playground, right. यहाँ पे Has एक हेल्पिंग वर्ब है और रन क्या है, मेन वर्ब है। नेक्स्ट है लड़कों ने एक मैच खेला है। The boys have played a match. अब बॉयज़ है, ठीक है, प्लूरल है तो Have यूज होगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लेड है। मैं एक गाना गा चुका हूँ। I have sung a song. अब यहाँ पर आई के साथ Have यूज हुआ है, देन संग वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज हो रखी है। नेक्स्ट है वह मुंबई जा चुका है। अब यहाँ पर देखिए ही के साथ आप Has यूज, Has यूज करोगे, he has gone to Mumbai, right. अब यहाँ पर गॉन जो है ये वर्ब की, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म है। अब है नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस में क्या होता है, आप नॉट यूज़ करोगे तो नॉट जो है वो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के सेंटर में यूज़ होगा। अब हम इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वह मैदान, खेल के मैदान में नहीं दौड़ा है। अब नहीं है, he has not, तो Has और वर्ब की थर्ड फॉर्म के सेंटर में आप नॉट यूज़ कर रहे हो, right. He has not run in the playground. Next है लड़कों ने एक मैच नहीं खेला है। The boys have not played a match. अब यहाँ पर देखिए Have और प्लेड दोनों के बीच में आपने क्या यूज़ किया है, नॉट। नेक्स्ट है मैंने गाना नहीं गाया है। I have not sung a song. अब यहाँ पर Have और संग इन दोनों के बीच में नॉट है। नेक्स्ट है वह मुंबई नहीं गया है। He has not gone to Mumbai. अब यहाँ पर Has और गॉन इन दोनों के बीच में नॉट यूज हो रखा है। अब है इंटेरोगेटिव सेंटेंस। इंटेरोगेटिव सेंटेंस क्या होता है, जिसमें आप हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले यूज करोगे, Has और Have, फिर सब्जेक्ट यूज होगा, देन मेन वर्ब। तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट जो होगा वो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब इन दोनों के बीच में आ जाएगा। और नेगेटिव में क्या हो जाता है कि हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में नॉट आ जाता है। और यहाँ पर सब्जेक्ट जो होता है वो सबसे पहले होता है, लेकिन ये फिर बीच में आ जाएगा, राइट।
अब एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। क्या वह खेल के मैदान में दौड़ा है? Has he run in the playground. अब यहाँ पर देखिए हेल्पिंग वर्ब Has है और रन क्या है, मेन वर्ब है, तो इन दोनों के बीच में क्या है, ही। क्या लड़कों ने मैच खेला है? Have the boys played a match. अब यहाँ पर Have और प्लेड इन दोनों के बीच में क्या है, द बॉयज सब्जेक्ट है। नेक्स्ट है, क्या मैंने गाना गाया है? Have I sung a song. तो इन दोनों के बीच में सब्जेक्ट। नेक्स्ट है, क्या वह मुंबई गया है? Has he gone to Mumbai. तो हेल्पिंग और मेन वर्ब इन दोनों के बीच में है सब्जेक्ट। अब है नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस, मतलब जिसमें नहीं भी यूज हो रहा है और जिसमें क्वेश्चनिंग भी है, ठीक है। तो आपको पता है इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट आ जाता है हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में, और नेगेटिव में नॉट जो होता है वो भी इन दोनों के बीच में आता है। तो सब्जेक्ट प्लस नॉट, तो ये दोनों यूज होंगे हेल्पिंग और मेन वर्ब के बीच में। अब एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। क्या वह खेल के मैदान में नहीं दौड़ा है? Has he not run in the playground. अब यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट और नॉट ये दोनों हैं हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में। नेक्स्ट है, क्या लड़कों ने मैच नहीं खेला है? Have the boys not played a match. क्या मैंने गाना नहीं गाया है? Have I not sung a song. क्या आप मुंबई नहीं गए हैं? Have you not gone to Mumbai. अब इन सब में क्या है, सब्जेक्ट और नॉट जो है वो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में है, ठीक है। अब नेक्स्ट है इंटेरोगेटिव सेंटेंस, लेकिन इंटेरोगेटिव वो सेंटेंस जिसमें डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स आते हैं, जैसे कब, क्यों, कहाँ, कैसे, कितने, ठीक है, कितना, ये सब वर्ड्स जब आते हैं तो उस केस में फॉर्मेट क्या होता है, जो डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स हैं वो सबसे पहले आएंगे, राइट। और इंटेरोगेटिव में आपको पता है कि सब्जेक्ट जो होता है वो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में आता है, तो ये दोनों हो गए, लेकिन डब्ल्यू एच फैमिली का हमेशा सबसे पहले आएगा, देन ऑब्जेक्ट। अब एग्जाम्पल्स देखते हैं। वह खे-, खेल के मैदान में क्यों दौड़ा है? अब क्यों क्या है, डब्ल्यू एच फैमिली का है, राइट। तब यहाँ पर देखिए वाई, क्यों का आ जाएगा why, then has he run, तो ही जो है सब्जेक्ट है जो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों के बीच में है। Has he run in the playground. लड़कों ने मैच क्यों खेला है? Why have the boys played a match. Why क्या है, डब्ल्यू एच फैमिली का है, और Have और प्लेड इन दोनों के बीच में क्या है, सब्जेक्ट।
मैंने गाना क्यों गाया है? Why have I sung a song. आप मुंबई क्यों गए हैं? Why have you gone to Mumbai. अब यहाँ पर वाई क्या है, डब्ल्यू एच फैमिली का है और हैव हेल्पिंग वर्ब और गॉन मेन वर्ब, इन दोनों के बीच में है सब्जेक्ट। नेक्स्ट सेंटेंस है जिसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना है और यहाँ पर देखिए आपको किसने पीटा है। अगर हम इस सेंटेंस को ध्यान से देखें तो किसने क्या है, एक सब्जेक्ट है जो कि पीटने का काम कर रहा है और काम किस पे हो रहा है पीटने का, आपको। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट है और किसने सब्जेक्ट है और पीटना क्या है, मेन वर्ब है, ये मेन वर्ब है। अब यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट यूज होगा who, then has bitten you. Bitten verb की थर्ड फॉर्म है और यू ऑब्जेक्ट है, who has bitten you. अब है इंटेरोगेटिव सेंटेंस डब्ल्यू एच फैमिली के। जो वर्ड्स ऐसे हैं जिनको हम अकेला यूज़ नहीं करते, उनके साथ हम सब्जेक्ट लगाते हैं, ऑब्जेक्ट लगाते हैं, सॉरी। अब यहाँ पर देखिए डब्ल्यू एच फैमिली के वो वर्ड्स हैं whose, how many, how much, तो इनके साथ हम ऑब्जेक्ट लगाएंगे। देन हेल्पिंग वर्ब हैज़ और हैव और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म के बीच में आप सब्जेक्ट यूज़ करोगे। अब इनके हम एग्जाम्पल्स देखते हैं। सबसे पहला है उसने किसकी किताब पढ़ी है। अब किसकी, हुज किताब, बुक, हुज बुक, तो किसकी के साथ आप किताब यूज़ करोगे, हुज बुक। अब हुज बुक के बाद आप हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में सब्जेक्ट लगाओगे। तो helping verb whose book has he read, तो हैज़ लगेगा सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो सब्जेक्ट क्या है, ही है, तो ही के अकॉर्डिंग आप हैज़ लगाओगे यहाँ पर, ठीक है। Whose book has he read. Next है उसने कितनी किताबें पढ़ी हैं। अब यहाँ पर देखिए कितनी किताबें, क्योंकि किताबें क्या हैं, बुक्स जो हैं काउंटेबल है, काउंटेबल नाउन है जिनको हम गिन सकते हैं, तो इसके लिए आप हाउ मेनी लगाओगे। अगर अनकाउंटेबल होंगे जिनको हम नहीं गिन सकते तो आप हाउ मच लगाते, ठीक है। अब यहाँ पर उसने कितनी किताबें पढ़ी हैं, उसने, अब ही है, ही सिंगुलर है, तो ही के अकॉर्डिंग आप हैज़ यूज़ करोगे, ठीक है। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही हेल्पिंग वर्ब चेंज होगी, राइट। तो has he read, how many books has he read. Next है वह कितना दूध लाया है। अब दूध, मिल्क जो है वो अनकाउंटेबल है, तो हाउ मच यूज़ होगा, how much milk has he brought. Brought क्या है, ब्रिंग की थर्ड फॉर्म।
अब ऐसे ही नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस है डब्ल्यू एच फैमिली के, जो कि डब्ल्यू एच सबसे पहले लगा, पहले लगेगा और हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में आप सब्जेक्ट और नॉट यूज़ करोगे, देन लास्ट में ऑब्जेक्ट यूज़ होगा। फॉर एग्जाम्पल, वह खेल के मैदान में क्यों नहीं दौड़ा है। अब यहाँ पर देखिए, why has he not run in the playground. अब यहाँ पे वाई क्यों, देन हैज़ ही नॉट, ठीक है, तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में आप लगाओगे सब्जेक्ट और not, right. Why has he not run in the playground, और ही के अकॉर्डिंग जो है वो हेल्पिंग वर्ब चेंज हुई है, क्योंकि ही सिंगुलर है तो हेल्पिंग वर्ब भी सिंगुलर होगी, राइट। नेक्स्ट है, लड़कों ने मैच क्यों नहीं खेला है। Why have the boys not played a match, ठीक है, तो यहाँ पर वाई देन हैव और प्लेड मेन वर्ब के बीच में आप सब्जेक्ट और नॉट लगाओगे, ठीक है। Why have the boys not played a match. अब बॉयज़ जो है वो प्लूरल है तो इसके अकॉर्डिंग जो हेल्पिंग वर्ब है वो भी प्लूरल होगी, आप हैव यूज़ करोगे। नेक्स्ट है, मैंने गाना क्यों नहीं गाया है। अब इस सेंटेंस में देखिए क्यों के लिए आप वाई यूज़ करोगे, देन वाई के बाद आप हैव और संग मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म के बीच में आप सब्जेक्ट और नॉट यूज़ करोगे। Why have I not sung a song, क्योंकि आई के साथ क्या लगता है, हैव यूज़ होता है, राइट। आप मुंबई क्यों नहीं गए हैं। अब यहाँ पर देखिए why have you not gone to Mumbai. अब हैव और गॉन के बीच में आपने सब्जेक्ट और नॉट यूज़ किया है। अब आपको पता है यू या सिंगुलर हो प्लूरल, दोनों ही केस में आप हैव यूज़ करोगे। अब ऐसे ही negative interrogative sentence W H family के जिनके साथ हम ऑब्जेक्ट लगाते हैं वो वर्ड्स है whose, how many, how much. Then आप क्या करोगे, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में सब्जेक्ट और नॉट यूज़ करोगे। तो एग्जाम्पल्स हैं, उसने किसकी किताब नहीं पढ़ी है, whose book has he not read, ठीक है। अब whose book has he not, अब यहाँ पे हैज़ और रेड के बीच में आपने ही नॉट लगा दिया, सब्जेक्ट और नॉट। उसके बाद है उसने कितनी किताबें नहीं पढ़ी हैं, how many books has he not read. वह कितना दूध नहीं लाया है, how much milk has he not brought. तो सब्जेक्ट के साथ आपने नॉट लगाना है। So this is all about the present perfect tense. अब है एक्सरसाइज, और इस एक्सरसाइज के थ्रू आप चेक कीजिए कि आपको कितना कैप्चर हो चुका है, कितनी आपको नॉलेज मिल चुकी है present perfect tense की। चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। तो सबसे पहला है, मैंने एक नया मोबाइल खरीदा है।
सेकंड है कौन आया है, किसने एक मैच जीता है, मैंने आज पढ़ाई नहीं की है, क्या आपने दरवाज़ा बंद कर दिया है, क्या तुमने वह कार बेच दी है, मैं एक किताब पहले ही लिख चुका हूँ। अब आप क्या कीजिए, इस वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट सेक्शन में आप अपने आंसर्स लिखिए। अब कुछ देर के बाद आप वीडियो को आगे प्ले कर सकते हो और इसके आंसर्स चेक कर सकते हो। चलिए अब इनके हम आंसर्स चेक कर लेते हैं क्या है और समझने की भी कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला है मैंने एक नया मोबाइल खरीदा है। I have bought a new mobile. तो आई के साथ हैव यूज़ होगा और बाय वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी बॉट, राइट। कौन आया है, अब कौन क्या है, सब्जेक्ट है, तो कौन के लिए होगा हु। तो हु के साथ क्या हो गया, आया है, सिंगुलर है, has come, come came come, come की थर्ड फॉर्म है कम। किसने एक मैच जीता है, who has won a match, ठीक है। तो किसने, तो हु क्या है, सब्जेक्ट है, who has जीता है मतलब सिंगुलर है, who has won a match. मैंने आज पढ़ाई नहीं की है, I have not studied today, ठीक है। तो आई के साथ हैव नॉट, क्योंकि ये क्या है, नेगेटिव सेंटेंस है, I have not studied today. क्या आपने दरवाज़ा बंद कर दिया है, have you shut the door. अब यू से पहले हैव यूज होगा, have you shut the door, shut की थर्ड फॉर्म शट ही होगी। क्या तुमने वह कार बेच दी है, have you sold that car, ठीक है। तो यू से पहले हैव यूज होगा और सेल का थर्ड फॉर्म हो जाएगी sold, have you sold that car. मैं एक किताब पहले ही लिख चुका हूँ, तो यहाँ पर आई के साथ हैव और राइट का थर्ड फॉर्म हो जाएगी written, I have written a book already, ठीक है। So this is all about the exercise. Thank you so much for watching this video. This is all about the exercise. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक बटन भी प्रेस कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाली वीडियोस की अपडेट भी मिलती रहेगी। और साथ के साथ और जो ये वीडियोस हैं अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी इस वीडियोस का फ़ायदा उठा सकें। So thank you once again for watching this video.